लोग गुड मॉर्निंग जै मातादी दोस्तों कैसे हैं आप लोग आई हो बहुत अच्छे हो और माता रानी सब पर कृपा बनाए रखें तो बस यहां पर साइड में गैस पर चड़ी हुई है मेरी गुड़ वाली चाय जो मैं सुबा बना कर पीती हूँ और नाश्ते की साथ में कर रही हूँ तयारी तो हम तो पीते ही हैं सुबा उटके आप लोग को पता ही है कि सुबा की सुरवात मेरी गुड़ वाली ब्लैक टी से होती है जो की मतलब अब तो आदत पढ़ चुकी है बहुत ही मुझे मतलब वही चाहिए होती है सुबा अगर दूद वाली भी चा आपने साथी लेह ही सुबा अपने साथ ही लोगों बना लेती हूं तो मैं पूस्ति कहीं इसा था नहीं आप लोग को जबर जस्ती पीना पढ़ता हूं मेरे साथ में बोलते नहीं अच्छी मतल एक पर लगो तो आदत पड़ जाती और यहां पर मैंने गोभी को चौप कर लिया साथ में प्याट डालके चौप किया और धरिया डाली हरा धनिया धनिया पाउडर लाल मिर्च पाउडर उसके बाद यह अध्रक लैसुन और मिर्ची इसको कूट के डाल दिया फिर दाल दिया आठे बनने जा रहे हैं और आठे में मैंने अजवाई नमक और थोड़ा सा तील डालके वो गूंद के आठा भी रख दिया था सौप्ट सौप्ट मतलब गीला गीला और सारी तयारी करके उसके बाद आ गई हूं नहाद होकर पूजा पाट करने के लिए धूप निकल आई है बढ़िया और सुबा आजकल यहां अभी धुंद नहीं हो रही है दूप निकल रही है और ठंडा इतना होता है लेकिन पूजा करते वक्त नंगे पर सौक्स भी मैं नहीं पैदती हूं कि गंदे हो जाते हैं अच्छा जल्दी से नास्ता का नब्रस हुआ कि नहीं अच्छा अनाया अनाया उठके सुबा सुबा लग गई है फोन में अनाया कुछ कोई देशन नहीं कोई कुछ नहीं इदा सुनलो मौसी बुला रही है नहीं है यह बोलते ही नहीं है यह असर है आज की पिढ़ी का उन पड़ाट करण और पाप्र गुस्ता गुस्ता डिस्लैका दो इनुकुल नहीं कोई जुरत नहीं फोन देता उसे द्राइफ्रूट खाया खाया गुस्सा यह बहुत गुस्सा आता है नहीं बोलेंगी कुछ भी अभी फोन बस उटके फोन देखना है यहां पराथे बन रहे हैं और कई लोग क्या होता है कि मैं नहा के नास्ता बनाने लग जाती पूजा पाठ हो जाती है और ब्रस भी नहीं हुआ रहता है तो मैं सब को यहीं कहूंगी कि नहाने के चक्कर में पड़ो अभी सुब़ा आ के गरम गरम पराथे खालो क्योंकि गरम गरम खाने का मजा यह कुछ और होता है थंडे हो जा ília आपने प्रॉप्र टाइम पे नहांना दोना पूजा पाथ क्यों कि मैं बैदने ब्रश किया थे च Te 부탁 मेरे पिच्छा जाके और किसी-किसी दिन ऐसा हो जा रहा कि नहीं नहीं रहें तो मैं कहती हूँ आ जाओ तुम नास्ता कर लो फिर करना तभी तो उसने कर लिया था अपना नहाना धोना और सेलेन को भी मैं यहीं बोलूंगी तो वो भी कर लेते हैं और बहुत ही मतलब अच्छा लग रहा है और भाना सब कुछ लेकिन उसके बाद एक आद्वी इतने कपड़े पहन के रखता है अगर नहाने जाए चेंज करता है इतने कपड़े हो जाते हैं कि पूछिये मत थंडी में कम से कम एक इंसान दो तिन तिन चट्टो पहन के रखता है यहां की थंडी में और मेरे बिट देख ज दबल करके ओड़ रहे हैं ठंडी की वजह से और कबर भी चढ़ा रखे हैं सारे जिन पर कबर चढ़ा रखे हैं उसको डबल करने की जुरुत नहीं पड़ती है कंबल रजाई को और नहीं चढ़ा है तो डबल करके ओड़ना पड़ रहा है और यहां पर बरतन रख दिया है साइड में और दाल चड़ा रही हूं गैस पे कि दाल पकती रहेगी तब तक मैं बरतन धुलूंगी और शीखा को बोलने तुम लेकर अनाय को ऊपर चलो मैं आ रही हूं धूप में चलो धूप हो गई है बढ़िया वहां उसको थोड़ा सा कुछ खिलाव पिला कौन खाएगा इदे क्या है ये ओरिंज थेखाओगी देखो तुम्हारा इदा दिखाओ मुद में कुछ लगा हुआ है चिलो इसको चीले का उन अरे रे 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 अैसे चीला जाता है और इसे चकों से नहीं चीलते ऐसे चीलो हां ऐसे चीलो च्छील नहीं जा रहा है आता नहीं छीलना आता है नहीं आता है यह सारा खतम करना यह इतना रखा हुआ है यह छील लिया तुमने आखे में कौन छील कॉछ यह आपने चीला ओहों है तो इस नहीं लाएं है तुमने और इंजी खाल लिया तुमने और इंजी खाल लिया मेरी यह नहीं करोगी है अच्छी है वह से कहते हैं कि मीठी मठर खा ले दो मीठी वाली मठर दूर दूर का हम लोग सारे शुबा करनास्ता काम सब निप्टा के आ गये हैं ऊपर थोड़ी देर भूट सेखेंगे सारा फाल प्रूट चावल सिखा लेके आई बिनके यहीं चावल साब करके रखेंग तब हम लोग चलेंगे फिर नीचे करो कर रहे हैं कर रहे हैं कि अच्छी लगे हुए अभी खाना किस पेट में खाएंगे सब लोग जब से यहां दूप में बैटे हैं कुछ ना कुछ ना कुछ मुह में दिक्षा बनाके कॉर्ण लेके आई अभी और बाकी हम लोग फल प्रूट क्योंकि खाने के दिन में मनी नहीं करता कई दिन से रखे रखे यह अम्रूद की सकल बिगड़ गई कैसे थे और कैस यहां बैट की लोटे लॉट एक बैट के खाए हों इसलिए यहां चत पर मनें नहीं का नंबर नहीं आया अनार खालिये संतरा खा लिए अम्रूद कटे नहीं है अभी कॉन भी रखा है सेलें नहीं खाना कॉन नहीं खाना को बहुत पसंद है इसलिए सिखा ने दिख्षा से बोला दिख्षा बना के लेकर आई सिख्षा सोच नहीं सब लोग खाएं अब लेकिन दूसरी कट्वरी जो है वह भी सेलें करने के लिए नहीं पसंद है तुम ऐसा कर दो खाएं तुम ही खालो तो ऊपर से आने के बाद का फट्सी हुआ है खाना त्यार बनाएं कि मस्ती देखी चल रही है बराबर दाल बनाके ही गई थी सब्जी भी काटके रखके गई तो कद्दू की सब्जी मेनाई मैंने सलाद अचार तो फार का सिंपल सादा खाना दाल चावल लो दो तीन लोग हो जाते हैं तो बहुत जल्दी हो जाता है करने के बाद खाना पीना हुआ फिर थोड़ी देर मैंने वीडियो अगर आइडिट करके डाला और अभी हो गई है साम और यह मैं रख रही हूं कप में चान के सिखा के लिए काढ़ा क्योंकि उसको खांसी बहुत खांसी आ रही तो मैंने अद्रक का रश निकालके उसमें सहट डालके रात रात में दिया सोते वक्त भूल गई आप लोग को दिखाना उसी से उसको आराम होगे कोई बीना दवा के आप लोग को भी अगर बच्चों को ऐसा होता है न तो पहले तो घरवाला अपना घरेलू उपचार किया करिए और बाद में फिर नई ठीक होता तो दिखाईए डॉक्टर को दवा ले आईए इस तरह से मतलब होता ही है वैसे भी हम लोग की तो आदत है बहुत लोग होते हैं सीधे तुरंत थोड़ा सा कुछ भी हुआ डॉक्टर के पास मेरा तो यह है कि अगर थो गुलाब जामुन लिए इसमें थोड़ा सा घी डालिए एक पैकेट में एक चम्मज घी डालिए देशी इस हिसाब से इतने परफेक्ट गुलाब जामुन बनते हैं कि मतलब होता है कई लोग इसमें भी परफेक्ट नहीं बना पाते पैकेट वाले में भी लेकिन इस तरह से बनाएंगे तो बहुत ही बढ़िया बनेंगे कि आप आठा जो है जो यह गूंदा है न थोड़ा गीला गीला सौप्ट सा गूंदिए और एकदम से गोटी की तरह मसल मसल मैस करके मेहनत करके मत बस उसको इतना करना होता है कि आप उसको लपेट लीजिए और जब बाद में ग गुलाब जामुन इसी तरह से मैं बनाती हूं बहुत ही बढ़िया बनते हैं और चीनी चीनी जितनी मतलब आप डालते हो तरना ही पानी डालना होता है यह रेशियो परफेक्ट होता है तो वैसे तो पैकेट जो रहता है उसमें भी लिखा रहता है कि आपको क्या कैसे करना ह फिर भी मैं जो बना रही हो तो मैं इसलिए बना रही है कि नोगा जाएंगी सनुष संद्धे पढ़े तो दोनों ही काम हो जाएंगे और यहां पर मेरी चासनी जब उबलने लगे पांच मिनट उबालना होता है जैसे उबाल आने लगे तो आप चासनी को पांच मिनट उबाली हो चासनी हो जाती तयार है इसमें कोई पढ़ने लिखने किसमें आप लाइची पाउडर भी मीडियम आज में पकाना होता है अदलब ना तो तीज एकदम गयस ना एकदम स्लो और यहां पर मेरी चासनी पढ़ गई थी कम क्योंकि मैंने कुछ जाद ही गुलाब जावन बना लिये थे तो मैंने बाद में अलक से फिर से और चासनी बना के उपर से और डाली थी क्योंकि उ थोड़ा सा यह भी कम हो जाएंगे जो उपर सूखे पड़े हुए हैं यह अंदर जाब छन ही रहे हैं मेरे गुलावन सांत में सामकी मैंने चाय भी चढ़ा दी है चाय भी बने जा रही है तो यह इसमें निकाल लिया है कि सबको दे देती हूं और सब लोग मूँ मीठा कर और यह देखिए थोड़ी ही देर हुई अभी देख रहे हैं अभी छनी रहे हैं उतनी ही देर में डाला है और पास मिनट बाद ही निकाला है और फिर भी देख रहे होंगे कि बहुत अच्छे सच में बने हैं अपनी नहीं जादा करनी मैं यह इतना बताना चाहतीं परफेक होता है पहले आने की तयारी करो और फिर जाने का इतनी जल्दी भी जग गया दिन अब जाने का समय आ गया और मैं जा रही हो भी मार्केट को सौपिंग करने चलिए इस वीडियो को यहीं करते हैं मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में और वीडियो पसंद आता है प्लीज सब मोटीवेशन मिलता है अपना भीड सारा ख्याल लखें लव यू आल टेक केर बाई